नमस्कार। चुनाव आते ही जिन जिन राज्यों में भाजपा की सरकार होती है वहां वहां वोटर लिस्ट से वोटरों के नाम गायब होने लगते हैं, वोटर लिस्ट में खेल होने शुरू हो जाते हैं, या तो फिर बीएलओ को इधर से उधर कर दिया जाता है। इंडिया की तरफ से ये ताजा आरोप आया है कि महाराष्ट्र में भी ऐसा ही हुआ है, महाराष्ट्र में भी वोटर लिस्ट में खेल किया गया है और ये आरोप लगाया है कि जो गैर भाजपा वोटर हैं उनके नामों में गड़बड़ी करी गई है। तो गैर भाजपा वोटरों में ज्यादातर मुस्लिम मतदाताओं के नाम हैं, तो आखिर गैर भाजपा वोटरों के नामों के साथ गड़बड़ी क्यों की गई है, वोटर लिस्ट में इस तरह का खेल क्यों किया जा रहा है, महाराष्ट्र में बीजेपी इतनी ज्यादा बेचैन क्यों है, इन सब पर बात करेंगे। हमारे साथ आज वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक अशोक वानखेड़े सर हैं। अशोक सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
प्रणाम।
अशोक सर, यही आरोप उत्तर प्रदेश में लगाया जाता है, यही आरोप हरियाणा में लगाया जाता है भारतीय जनता पार्टी के ऊपर, और यही आरोप अब महाराष्ट्र से भी आ रहा है सर कि वोटर लिस्ट में खेल किया जा रहा है। ये सब क्या है?
<clears throat> देखिए प्रज्ञा जी, 2014 के बाद इस देश में चुनाव के मायने बदल गए हैं। हमारे देश में लोकतंत्र कैसा चलता है? लोकतंत्र ऐसा चलता है कि चुनाव होता है, राजनीतिक दल आते हैं, वो आपने किए हुए अच्छे कामों का बखान करते हैं, आने वाले समय के लिए रोड मैप देते हैं जनता को। जनता को जो लगता है अच्छा, उसको जनता मतदान देती है, वो सत्ता में आता है। चुनाव करवाने का काम चुनाव आयोग करता है, जो एक निष्पक्ष संस्था होती है, और चुनाव आयोग अपना प्रोसेस करता है। ये लगातार इस देश में होता आ रहा है। 2014 के बाद सबसे पहले चुनाव आयोग का सरकारीकरण हो गया। चुनाव आयोग सरकारी जेबी कंपनी हो गई, इसकी स्वायत्तता नहीं के बराबर है। मैं इस दावे के साथ इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब भी कोई विपक्ष आवाज उठाता है, आप देखिए एक जगह जहां सरकार, झारखंड में सरकार है, वो विपक्ष की सरकार है, वहां पे बीजेपी ने डिमांड किया कि किसी भी हालत में ये डीजीपी जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है, इसको या निकाल देने, चुनाव के टाइम पे ये नहीं होना चाहिए। चुनाव आयोग ने डिमांड आने के एक आधे घंटे के अंदर आदेश जारी किए। ऐसी ही डिमांड इंडिया गठबंधन ने महाराष्ट्र में की, क्योंकि महाराष्ट्र में डबल इंजन की सरकार है, तो चुनाव आयोग ने बोल दिया कि वो डीजीपी नहीं हटेगा वहां से। ये इस बात का द्योतक है कि चुनाव आयोग सरकारी भोंपू बन चुका है। और जब भी मीडिया सवाल उठाता है, मतलब सोशल मीडिया, मीडिया के नाम पे आप अब चैनल और अखबारों की बात ना करें तो ज्यादा अच्छा है। गोदी मीडिया भी नहीं कहे तो, क्योंकि जो गोदी मीडिया है वो मीडिया होता ही नहीं। जो कुछ बचा है अब सोशल मीडिया पे बचा है। सोशल मीडिया आवाज उठाए या विपक्ष आवाज उठाए, उसके लिए एक ही जवाब है चुनाव आयोग के हमारे होनहार जो चुनाव आयुक्त है राजीव कुमार, वो एक ही बात कहते हैं, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, छोड़ो इन बेकार की बातों में, बीत न जाए रहना।
राजीव जी।
उनकी तो रहना बीतानी है, उनको अच्छे पोस्टिंग है, जेड की सिक्योरिटी की सवाल है, उसके बाद पता नहीं कहीं गवर्नर बन जाएंगे, राज्यपाल बन जाएंगे या कहीं एम्बेसडर बन जाएंगे। उनके लिए अथा असीमित भविष्य में उनके लिए जगह रखी है सरकार ने। लेकिन उनको आज जो भी लोग कुछ कहते हैं कि छोड़ो बेकार की बात, जो भी विपक्ष कहेगा वो बेकार की बात है। तो जब चुनाव आयोग ही सरकारी हो गया है और लोकतंत्र का जो रीढ़ की हड्डी है वो चुनाव है, और चुनाव आयोग की निष्पक्षता ही इस देश में लोकतंत्र को बचाए रखेगी, और वही नहीं होता है। आप कोई सी भी कंप्लेंट करो उसको कोई एंटरटेन नहीं होता। हम देखेंगे, करेंगे, सोचेंगे, इसी पे चुनाव आयोग चल रहा है। इसलिए विपक्ष को ज्यादा सजग रहने की जरूरत है। अब चुनाव लड़ने के मायने मात्र घोषणा पत्र नहीं रहा, चुनाव लड़ने के मायने मात्र उम्मीदवारों का चयन नहीं रहा, चुनाव लड़ने के मायने ये रहा है कि सबसे पहले आपको मतदाताओं की सूची पे ध्यान देना पड़ता है। क्या मतदाताओं की सूची सही तैयार की जा रही है, नहीं की जा रही है तो लोगों की तरफ से तुरंत एप्लीकेशन करें, लोग जाए, अपना नाम जो गया है सभी लोगों को, मतदाताओं को अब ये खासकर जो भाजपा को पसंद नहीं करते या भाजपा के विरोधी मतदान करते हैं, उन लोगों को अपना नाम मत सूची में होना ये जरूरी है।
जी।
मेरा भी नाम, मैं चुनाव 2024 का चुनाव में मतदान नहीं कर पाया क्योंकि मेरे घर में पता नहीं कैसा कौन चेक करके गया, मेरी पत्नी का भी वोट है, मेरे बेटे का भी वोट है, मेरी भतीजी जो यहाँ से छोड़ के चली गई उसकी शादी हो गई मुंबई में, उसका भी नाम है, लेकिन सबके बीच में से अशोक वानखड़े गायब।
अच्छा।
तो यदि वो घर पे आया और ताला मिला तो पूरा परिवार ही गायब हो जाना चाहिए। किसी ने कैसा कह दिया कि मैं अपने घर वालों को छोड़ के चला गया कहीं? तो ये गलती मेरी थी क्योंकि मुझे ये सोच लेना चाहिए कि ये भी हो सकता है। इसीलिए अब मतदाताओं को अपना नाम सूची में सुनिश्चित करना होगा यदि वो भाजपा की विचारधारा को नहीं मानता है।
तो सर इसी तरह से इंडिया की तरफ से ये आरोप लगाया गया है कि 150 विधानसभाओं में फर्जी वोटरों के नाम शामिल करा लिए।
बिल्कुल आरोप लगे, ये बार बार हुआ है, हजारों एग्जैक्टली फर्जी नाम हो जाते हैं। अशोक वानखड़े के एड्रेस पे 4 और नाम हो जाएंगे। वो जो एक जोक जो चलता है वो जोक वास्तविकता है।
तो इतनी घबराहट किस बात की सर? ये तो पूरी ताकत झोंके है ना।
प्रज्ञा जी, एक जोक चलता है वो वास्तविकता है, वो जोक नहीं है। एक आदमी आके पूछता है कि रमा देवी का वोट हो गया क्या? तो वो बोलता है हाँ, अरे 1 घंटा पहले ही हो गया। तो वो रोने लगता है, बोले इस बार भी रह गया। बोला क्या हुआ? बोले मेरी माँ थी, मिलना चाहता था मैं। तो बोले अरे माँ मिलना चाहता तो उसमें क्या, माँ से मिलने में इतना क्या प्रॉब्लम है? बोले उनको मरे हुए 10 साल हो गए, हर चुनाव में वोट डाल के जाती है, इसलिए मैं उसको देखने आता हूँ। ये वस्तुस्थिति है इस देश की।
जी
और इसके बाद मैं तो बार बार कहता हूं, ये तो आप चुनाव की सूची पे आज बात हो रही है, आपको अब पोलिंग एजेंट को भी ट्रेंड करना होगा।
जी।
हरियाणा में कई जगह ऐसी खबरें आई है कि फॉर्म C17 सुबह ही साइन कर ले लिया था, जबकि फॉर्म C17 machine seal होने के पहले फाइनल कितना इस मशीन पे वोट हुआ है, मशीन के नंबर के आगे वो वोट लिखा जाता है, इतना वोट इस मशीन पे गिरा, फिर मशीन सील होती है। तो आपको ये भी देखना होगा कि आपके सामने फॉर्म C17 आखिरी में लगे, मशीन सील हो जाए, फॉर्म C17 आपके पास आ जाए, और जैसे आप अपने पास आ जाए आप तुरंत आपके पार्टी के WEBSITE पर उसको लोड करो ताकि जनता को मालूम हो जाए कितना वोटिंग हुआ। डीएमके ने ऐसा ही किया।
जी।
जब जनता के बीच में चीजें जाती है तो फिर चुनाव आयोग के पास ये जो खेल करने वाले अधिकारी हुए उनके पास बहुत कम सब जगह मिली। उसके बाद जो गुजरात से मुझे कंप्लेंट आई है, उसमें लोगों ने दिन भर चुनाव एजेंट रहे, आखिरी मतदाता ने जब वोटिंग किया सबने तालियां बजाई, एक दूसरे को हेलो हाई किया। सुबह 8 बजे से बैठा हुआ जो आदमी है 7 बजे से, वो थक गया था शाम के 7 बजे तक। 12 घंटे के बाद वो भी चला गया। उनने कहा कि बस आप चलो, हम ये फॉर्मेलिटी करके निकल आते हैं। उसके बाद 2 घंटे बाद मशीनें निकली और 2 घंटे में इतना वोटिंग हुआ कि 1 मिनट में 70-70 वोट गिरे हैं, 1 घंटे में 70 वोट गिरे हैं, जो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। ये गुजरात की कंप्लेंट पड़ी हुई है गुजरात की चुनाव के आज। क्या किया चुनाव आयोग ने? कुछ नहीं किया। अभी हरियाणा में जो मशीनों की रिचार्ज, मशीन चार्ज कैसी होगी, फिर आपको वहां से उतरने के बाद मशीनें जब जाती है तो मशीनों का साथ आपकी टीम भेजनी पड़ती है मोटरसाइकिल पे, क्योंकि कब गाड़ी फेल हो जाए आपकी और किसी विधायक की गाड़ी में मशीन जाए बता नहीं सकते, जो आसाम में हो गया था।
यस।
उसके बाद मशीन जहां होती है वहां आपको रात भर सोना पड़ता है, नहीं तो रात को मशीन चार्ज हो जाती है। हरियाणा के चुनाव में देखा हमने 99.9% मशीनें चार्ज मिली जब मशीनें काउंटिंग के लिए आई। तो ऐसा कौन सा होता है भाई, कौन सी अजूबा बैटरी है जो विश्व का खोज, बैटरी के लिए तो लोग मरे जा रहे हैं, सारा खेल ही तो बैटरी का है। ऐसी एफिशिएंट बैटरी यदि हिंदुस्तान के चुनाव आयोग ने ईजाद की होगी तो देश को दे दे, हमारा देश तो सोने की चिड़िया हो जाएगा। कि अब विपक्ष के लिए जिम्मेदारी बढ़ गई है।
अशोक सर, इतनी छटपटाहट किस बात की है? ये तो महाराष्ट्र में अपनी पूरी ताकत झोंके हुए हैं।
इसलिए छटपटा इसलिए है कि महाराष्ट्र के चुनाव, देखिए हरियाणा, महाराष्ट्र, झारखंड और जम्मू कश्मीर, ये 4 राज्यों के चुनाव narendra modi और अमित शाह का करियर तय करते हैं। इनकी सत्ता पे रहने, क्योंकि बीजेपी में भी अंदरूनी बहुत भयानक अंदरूनी विरोध चल रहा है, संघ नाराज है, तो सब इंतजार कर रहे थे। तो इन्होंने हरियाणा का जीत ले ली, लेकिन हरियाणा जीतने के बाद भी ये इनके चेहरे पे वो खुशी नहीं हरियाणा जीतने की। ये जानते हैं हरियाणा कैसे जीता है, कुछ गलती congress की, कुछ अचीवमेंट इनकी, ये जो खेल करने की, हरियाणा जीत गए। अब महाराष्ट्र यदि नहीं जीतते और झारखंड नहीं जीतते तो बहुत किरकिरी हो जाएगी, क्योंकि जम्मू कश्मीर तो हाथ से चला ही गया। तो कुल मिलाकर अब महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है, 48 सीटें आती है, क्या कमर्शियल कैपिटल है मुंबई, मुंबई पे राज करना जरूरी है। और महाराष्ट्र में वापस आने के बाद ये कहेंगे कि मोदी ब्रांड पे आज भी लोग विश्वास रखते हैं, संघ बैकफुट में जाएगा। इसी के बीच में मोदी जी ने एक चाल और चली।
शायद पहली बार मैं मतलब आपके चैनल पे इंफॉर्मेशन दे रहा हूं,
हम्म
मोदी जी ने शिवराज सिंह चौहान को एक कमेटी का अध्यक्ष बनाया। वो अध्यक्ष जिस कमेटी के है उस कमेटी में पीएमओ के सारे अधिकारी हैं,
हम्म
और वो कमेटी 2014 से लेके अभी तक जितनी योजनाएं इस सरकार ने घोषित की, सभी योजनाओं की समीक्षा करेगी। अब शिवराज सिंह समीक्षा करेंगे गृह मंत्रालय की, शिवराज सिंह समीक्षा करेंगे तमाम मुख्यमंत्रियों की कि ये योजना आपके राज्य में क्यों फेल हो गई।
हम्म हम्म
तो वर्चुअली देखा जाए, इस अध्यक्षता आने के बाद शिवराज का कद नंबर 2 पोजीशन पे गया है।
हम्म
तो उन्होंने एक मैसेज देने का प्रयास किया कि दो ही गुजराती नहीं चला रहे, अभी हमने शिवराज जी को भी साथ में ले लिया। तो संघ के एक सवाल का जवाब देने का प्रयास किया।
जी सर, महाराष्ट्र में इतनी
और दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ और अमित शाह को भी मैसेज गया है कि आपकी भी समीक्षा करने वाला आदमी मैं एक लाया हूं।
हम्म हम्म
तो यहाँ तो चौसर बिसी हुई है बीजेपी में, पीएमओ में, रोज एक दूसरे को शह दे रहे हैं।
बिल्कुल
तो ये तमाम बातें जो है
सर, महाराष्ट्र में गौरी लंकेश के हत्यारे को शिंदे की पार्टी ज्वाइन करा दी गई है, उस पर क्या कहेंगे आप?
वो तो होता ही है। जब गौरी लंकेश के हत्यारे जब बाहर ही निकले तभी उसका स्वागत हो गया।
जी।
तभी मुझे याद आ गया बिल्किस बानू के हत्यारों का कैसा स्वागत हो गया, तो उसके साथ व्यभिचार करने वालों का कैसा स्वागत हो गया था।
हम्म
और एकनाथ शिंदे तो डंपिंग ग्राउंड है ना उनका। उन्होंने क्या किया, जो लोग डायरेक्ट जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप थे और वो जो बीजेपी ज्वाइन नहीं करना चाहते थे, congress के कुछ लोग थे जिन्होंने विद्रोह किया था और वो बीजेपी ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे, तो एकनाथ शिंदे की पार्टी ज्वाइन करके चुनाव लड़ा।
हम्म जी।
राजस्थान में भी एकनाथ शिंदे ने अपने उम्मीदवार उतारे थे।
हम्म
वो उम्मीदवार वही थे जिसने अशोक गहलोत के खिलाफ आरोप लगाया था कि मेरे पास डायरी है और मैंने पैसा दिया, क्रिकेट एसोसिएशन में मैंने पैसा दिया, इनका बेटा वहां काम करता था।
जी।
ये सारे तमाम आरोप करने वाला अधिकार उसको, क्योंकि उसके ऊपर भी भ्रष्टाचार के आरोप थे, तो उसको अपने पार्टी में लेने के बजाय वो पार्किंग स्टेशन है उनका। शिंदे की पार्टी जो पार्किंग स्टेशन फॉर ऑल भ्रष्टाचारी, जो बीजेपी अपने साथ नहीं रख सकता है वो उनके साथ रखता है।
हम्म
वो बड़े होटलों में होता है ना कि ताज ग्रुप के होटल होते हैं, तो एक बड़ा होटल होता है जो उनका फ्लैगशिप होटल है, 7 स्टार होटल।
और सर 5 बार के विधायक। जी। हम्म
लेकिन कुछ लोग इतना बड़ा पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो एक छोटा सा जंजीर, क्या बोलता है उसको, ये एम्बेसडर की चेन निकालते हैं।
हम्म
ये एम्बेसडर क्या है, बोले ताज का ये होटल है, छोटा है, कम कीमत वाला। तो एकनाथ शिंदे ये वही छोटा होटल है कि जो कूड़ा कचरा या नहीं ले सकते वो एकनाथ शिंदे के यहाँ भेजते।
हम्म अच्छा।
एकनाथ शिंदे गौरी लंकेश को लेके क्या बताना चाहते, एकनाथ शिंदे गौरी लंकेश को लाके क्या करना,
हम्म
महाराष्ट्र की राजनीति किधर लेके जा रहे हैं?
जी।
कल बदनाम होंगे तो एकनाथ शिंदे होंगे, बर्बाद होंगे तो एकनाथ शिंदे होंगे, तो पल्ला झाड़ के फ्री हो जाएंगे।
ये एकनाथ शिंदे को समझ लेना चाहिए था कि आप डंपिंग ग्राउंड कैसे बन रहे हैं। लेकिन एकनाथ शिंदे के पास भी क्या चारा है बेचारे, करता क्या न मरता क्या न करता।
बिल्कुल। और सर राजेंद्र शिंगड़े 5 बार के विधायक हैं, एनडीए का साथ छोड़कर शरद पवार की पार्टी में शामिल हो गए हैं।
हाँ, यकीनन होंगे, क्योंकि यदि उनको लगता है कि उनको वहां से सीट नहीं मिलेगी तो शरद पवार भी बता, देखिए शरद पवार पूरे महाविकास आघाड़ी में जो इंडिया गठबंधन है वहां शरद पवार ही एक आदमी है जो 1-to-1 marking कर रहे हैं।
जी।
उन्होंने हर अपने एक सीट पर जहां उनको जीतना है 1-to-1 marking करके वो अपने लोग एक एक मोहरा बिठा रहे हैं। शिवसेना ने भी वैसा काम किया। congress से तो मैं अपेक्षा करता नहीं, क्योंकि congress को लग रहा है कि हम सत्ता में आ रहे हैं तो टिकट बेचने का काम शुरू हो जाएगा congress में। और महाराष्ट्र में बीजेपी और congress इनकी ही लड़ाई है, सबसे ज्यादा सीट पे congress और बीजेपी ही लड़ेगी। ऐसे में जो ज्यादा सीटें ले आएगा वो सरकार बनाएगा।
जी। और सर जो बीजेपी ने 99 लोगों की लिस्ट हड़बड़ाहट में जारी कर दी है, ऐसे कैसे देख रहे हैं आप?
नहीं, अभी बीजेपी को तो देखो, आपने कहा था ओपनिंग रिमार्क में कि भाई भतीजावाद, परिवारवाद तो बीजेपी बोलने का अधिकार ही नहीं है।
जी, परिवारवाद।
देखिए हरियाणा में क्या हुआ, 2 महिला मंत्री बनी। कौन है 2 महिला मंत्री? महिला सशक्तिकरण ही है, नेताओं की बेटियों को बनाना।
बिल्कुल। और ये खुद परिवारवाद फिर किस मुंह से बोलते हैं?
नहीं नहीं, इनको तो देखिए निर्लज्जता का अमृतकाल चल रहा है। शर्म है कि आती नहीं, अपने गरिमा में झांकते नहीं, दूसरों पे बोलते समय सोचते नहीं। यहां तो कई लोगों के टिकट कटे और उनके पत्नी का टिकट दे दिया गया, वो महिला सशक्तिकरण है। सिर्फ राहुल जब लालू यादव जब राबड़ी को मुख्यमंत्री बनाता है तब सबको ऑब्जेक्शन आता है, बाकी नेताओं की पत्नियों को टिकट कैसा दिया गया इसमें कोई बोलने को तैयार नहीं। कई लड़कों को अब इन्होंने कहा, जब देखिए कैलाश विजयवर्गीय ने जब अपने बेटे को टिकट मांगा तो उसको ये बोला गया कि जब तुम चुनाव लड़ रहे हो तो तुम्हारे बेटे को कैसा टिकट देंगे, लेकिन मुंबई में 2 सगे भाइयों को टिकट दिया गया।
और सर इसी जी।
तो अब तो भारतीय जनता पार्टी का कोई नीति नियत थोड़ी है, चेहरा थोड़ी है उनका, चाल चरित्र चेहरा सब खत्म हो गया। ये जुगाड़ की पार्टी हो गई, जहां जो जुगाड़ लगे वो ठीक
सर झारखंड में भी तो यही हुआ ना, परिवारवाद परिवारवाद कहते कहते ये थक गए, लेकिन इन्होंने क्या किया, चंपई सोरेन के बेटे को टिकट दिया, हेमंत सोरेन की भाभी को टिकट दिया, और रघुवर दास की बहू को टिकट दिया, अर्जुन मुंडा की पत्नी को टिकट दिया।
है। झारखंड में अभी, झारखंड में मैंने क्या कहा भाई, झारखंड में तो भाजपा का राज्य का इकाई जो है उनको तो पता ही नहीं क्या हो रहा है। और हाइट ये हो गई कि एक राय साहब थे, जब उन्होंने पूछा, राय साहब ने, बहुत पुराने एक अध्यक्ष रह चुके हैं बीजेपी के, बहुत पुराने नेता है, उनका भी टिकट कटा।
जी।
तो उन्हें जब शिवराज जी को बोला तो शिवराज ने कहा कि अरे आप चुनाव लड़ना चाहते थे मुझे पता ही नहीं था। मतलब शिवराज प्रभारी है उनको पता नहीं, जो राज्य इकाई है उनको पूछे तो बोलते हमको मालूम ही नहीं राज्य में क्या चल रहा है। एक ही आदमी सब कुछ कर रहा है जिसका नाम है हेमंत विश्व शर्मा।
जो हिंदुत्व के नए आइकॉन बने हैं, वो अपने हिसाब से कर रहे हैं और उनको ये विश्वास है कि मैं लोग तोड़ के लाऊंगा और टिकट दूंगा तो सत्ता में आऊंगा। तो झारखंड की भी जनता इनका जवाब दे देगी।
तो सर आज महाराष्ट्र में क्या देख रहे हैं आप?
आज महाराष्ट्र में मैं इंतजार कर रहा हूं शाम तक congress की सूची रिलीज होने की। congress की सूची आने के बाद ही शिवसेना और उसकी सूची आएगी। एक बार उम्मीदवार तय हो जाए प्रज्ञा जी, उसके बाद हम कॉन्फिडेंस के साथ मैं आपको नंबर बता सकता हूँ, क्योंकि अब मुझे congress से, खासकर हरियाणा के बाद तो मुझे congress का विश्वास ही उड़ गया। हारी हुई बाजी कैसी, मतलब जीती हुई बाजी कैसे हारते हैं, इसमें congress ने पीएचडी कर रखी है और अभी भी टिकटों की बोली लग रही है महाराष्ट्र में। कई जगह से लोग आ रहे हैं, रोते हुए लोग आ रहे हैं कि देखिए हमारे यहाँ इसका नाम चला रहा है ये लोग, और ये तो डिपॉजिट जब्त होने वाला आदमी है। गांव बसता नहीं, मांगने वाले आ जाते हैं। अभी वहां सरकार की बनने की स्थिति में नहीं है। हरियाणा में पता नहीं था सरकार नहीं जाए, बनेगी नहीं बनेगी, और 3-3 4-4 लोग मुख्यमंत्री के दावेदार थे। महाराष्ट्र में ऐसे ही है, सब लोग मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं congress में।
जी हाँ।
वडेट्टीवार भी बनना चाहता है, नाना पटोले भी बनना चाहता है। दिल्ली की जो चौकड़ी है उन्होंने तय कर लिया कि मुकुल वासनिक को बना के भेजेंगे। तो सब अपनी अपनी गोटियां बिठा रहे हैं, उसमें पार्टी डूब रही है, ये कोई नहीं जानता।
अच्छा, एज फिर भी किसको दिख रहा है? इंडिया की तरफ एज जाता हुआ दिख रहा है कि पीछे?
एज तो अभी देखिए, एज जनता का यदि मानस है तो वो लोकसभा रिपीट करना चाहती है,
ओके।
सीधी बात है।
और सर झारखंड में?
झारखंड में भी, झारखंड में हेमंत सोरेन के ऊपर जो किया, हेमंत सोरेन के साथ जो ज्यादती की, इसलिए पूरा आदिवासी बेल्ट इनके खिलाफ है। कल्पना सोरेन ने, मतलब वो स्टार रिपोर्टर बन गए, उनने वो स्टार कैंपेनर बन गए, उनने पूरा समा बांधा। अब बाकी नॉन आदिवासी एरिया में जो खेल है उसमें बीजेपी और congress का खेल है। और फिर उसने congress में खेल करना देना चाहिए। congress ने जम्मू कश्मीर जैसा किया, congress 6-7 पे आ गई जम्मू कश्मीर। बताइए क्या कंट्रीब्यूशन है congress ने जम्मू कश्मीर के चुनाव में? वहां भी चलते ही चुनाव में अध्यक्ष बदला, वहां भी टिकट बेचे गए।
सर इनकी हेमंत सोरेन की भाभी लड़ रही है चुनाव सामने।
वो तो एक भाभी और देवरानी, वो भाभी और ननद का तो चुनाव हमने महाराष्ट्र में भी देख लिया, बारामती में।
इसीलिए पूछा मैंने आपसे।
तो यहाँ से देखिए जनता संबंधों को जो तार तार करता है, जो अपने संबंध नहीं रख सकता, जनता उन संबंधों को कभी बहुत नहीं करती।
अच्छा, कल्पना सोरेन का जो हम इस वक्त पर देख रहे हैं पूरा ऑरा, जिस तरह का एटीट्यूड वो लेकर चल रही हैं, जिस तरह के भाषण वो दे रही हैं, वो बड़े जबरदस्त दे रही हैं।
बिल्कुल,
आपको उनका राजनीतिक भविष्य कैसे दिखता है?
एक तो प्रज्ञा जी उसके साथ, कल्पना के साथ एक एडवांटेज ये है कि वो कई आदिवासी भाषा जानती है, सिर्फ संथाली नहीं, वो हो हो वाली भी भाषा जानती है, कई भाषा है।
हाँ।
तो जब वो आप ओरिजिनल डायलेक्ट में जब बात करेगी लोकल डेलीगेट में, तो उसका एक संबंध बनता है, कम्युनिकेशन होता है, संवाद स्थापित होता
तो इस बार लग रहा है कि ये झारखंड में जो एज है वो हेमंत सोरेन की तरफ से जा रही है।
है। अभी तो यही दिखता है। मैंने फिर कहा कि congress के हाथ में है। सवाल वो है, सवाल वो है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अशोक सर, आपने समय दिया। दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
हम फिर मिलेंगे अगली चर्चा में। अभी लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को बहुत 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 शेयर करिएगा। नमस्कार।